हेलो बच्चों, आज से हम अपनी हिंदी की क्लास शुरू करते हैं। ये हिंदी की क्लास 11th और 12th दोनों क्लास के बच्चों के लिए है। बोर्ड की परीक्षाओं को देखते हुए हिंदी की, हिंदी जो किताब है उसको दो खंडों में विभाजित किया गया है। एक होता है हमारा खंड क और एक होता है हमारा खंड ख। खंड क के अंदर हम एक पुस्तक पढ़ते हैं गद गरिमा, एक पुस्तक पढ़ते हैं काव्यांजलि और एक पुस्तक पढ़ते हैं कथा भारती। ये खंड क का पार्ट है। उसके बाद आता है खंड ख। खंड ख के अंदर हम पढ़ते हैं पुस्तक संस्कृत और एक पुस्तक होती है व्याकरण। इसके अंदर व्याकरण को भी दो भागों में बांटा गया है। एक तो होती है संस्कृत व्याकरण, एक होती है हिंदी व्याकरण। 11th और 12th के बच्चों के लिए इनमें कोई भी पुस्तक ऐसी नहीं है जिसको वो ना जानते हो, क्योंकि वो टेंथ क्लास में गद गरिमा, काव्यांजलि, संस्कृत और व्याकरण इन चार पुस्तकों को पढ़कर आए हैं। उनके लिए केवल एक ही नई पुस्तक है कथा भारती। खंड क और ख, खंड ख पार्ट में से सबसे पहले हम खंड ख पार्ट को पढ़ेंगे। इसके अंदर हम संस्कृत व्याकरण और हिंदी व्याकरण, पहले इन दो व्याकरण को पूरा करेंगे। उसके बाद हम खंड क, गद गरिमा, काव्यांजलि और कथा भारती को पढ़ेंगे। जो हमारी संस्कृत व्याकरण होगी, संस्कृत व्याकरण के अंदर हम टॉपिक पढ़ेंगे संधि। उसके बाद संधि टेंथ क्लास में पढ़ी होगी तुमने, बस उन्हीं संधियों को और बढ़ा दिया गया है। जैसे तुमने पढ़ी होगी दीर्घ संधि, गुण संधि, तो इन्हीं को ही आगे अयादि संधि, यण संधि, इनको बढ़ा दिया गया है। इसके बाद पढ़ेंगे शब्द रूप, उसके बाद पढ़ेंगे धातु रूप, उसके बाद पढ़ेंगे उपसर्ग और प्रत्यय, किन शब्दों में उपसर्ग लगाया जाता है, किन शब्दों में प्रत्यय लगाया जाता है, इनसे बनने वाले शब्द क्या होते हैं, संस्कृत के उपसर्ग कितने होते हैं, संस्कृत के प्रत्यय कितने होते हैं, उसी के जैसे ही हिंदी के उपसर्ग कितने होते हैं, हिंदी के प्रत्यय कितने होते हैं। उसके बाद विभक्तियां, उसके बाद समास। टेंथ क्लास में तुमने समास पढ़े होंगे, इन समासों को और बढ़ा दिया गया है आगे। टोटल छह समास होते हैं, तो छह के छह समास हम इस इन क्लास में पढ़ेंगे।
ये तो था संस्कृत व्याकरण का। इसके बाद आती है हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में पहला टॉपिक पढ़ेंगे अनेकार्थिक शब्द। कितने शब्द होते हैं व्याकरण भाषा के आधार पर। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, एक बहुत बड़े सेंटेंस को किस तरीके से एक शब्द बनाकर यूज किया जाता है। वाक्य शुद्धि, वाक्यों को किस प्रकार शुद्ध करना है, उनके लिंग यानी उनके जेंडर के हिसाब से, उनके वचन के हिसाब से, उनके काल के हिसाब से, उनके कारक के हिसाब से, उनकी वर्तनी के हिसाब से किस तरीके से हम वाक्यों को शुद्ध करते हैं। उसके बाद रस, वो ही जो रस तुमने टेंथ क्लास में पढ़े थे उन्हीं को ही आगे और बढ़ा दिया गया है। छंद हैं, अलंकार हैं, मुहावरे हैं, शब्दों में अंतर है, पत्र लेखन, पत्र किसे कहते हैं, पत्र कितने प्रकार के होते हैं, सरकारी पत्र किसे कहते हैं, अर्ध सरकारी पत्र क्या होते हैं, किस तरीके से पत्र लिखे जाते हैं। उसके बाद निबंध लेखन, निबंध क्या होता है, क्यों लिखा जाता है, निबंध की शुद्धता, निबंध की मौलिकता। जैसे स्कूल में पढ़ते थे सेम उसी तरीके से पढ़ेंगे, कुछ भी नया नहीं है ये, सभी तुमने टेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है, बस इसको अच्छे तरीके से पढ़ना है। तो ये तो था हमारा 11th और 12th क्लास का हिंदी ग्रामर यानी हिंदी व्याकरण का सिलेबस। सबसे पहले हिंदी व्याकरण को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी हमें होनी चाहिए कि मतलब हम वर्णमाला किसे कहते हैं। हमें वर्णमाला के बारे में कम से कम इतनी जानकारी होनी चाहिए कि भाषा की छोटी से छोटी इकाई, जो हम भाषा बोलते हैं उसकी एक छोटी से छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। उसकी एक छोटी से छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। इन्हीं वर्णों के उच्चारण समूह को वर्णमाला कहा जाता है। जो हम ऐसे लेके ज्ञ तक जितने वर्णों को पढ़ते हैं उन्हीं वर्णों को हम वर्णमाला कहते हैं। इन्हीं वर्णों का एक व्यवस्थित समूह होता है, का, खा, गा, इन्हीं को ही हम वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला के अंदर कुछ 52 यानी वर्णमाला के अंदर बावन वर्ण होते हैं, जिसमें स्वर की संख्या 11 होती है और व्यंजन की संख्या 41 यानी 41 होती है। तो टोटल हमारे यहाँ 40, टोटल हमारे यहाँ बावन यानी 52 वर्ण होते हैं। बात आती है स्वर किसे कहते हैं।
जिन वर्णों को बोलने में, जिन वर्णों को बोलने में किसी भी अवरोधन का सामना करना पड़े, यानी जिन वर्णों को बोलने में कोई भी समस्या हमें ना आए, उनको स्वर कहा जाता है। जैसे छोटा ए, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, रैसे ऋषि, ए, औ औ। ये टोटल ग्यारह हमारे व्यंजन स्वर होते हैं। इसके बाद इसके बाद जितने भी बचे हुए, इसके बाद जितने भी बचे हुए वर्ण होते हैं, सभी वर्ण व्यंजन कहलाते हैं और व्यंजन को बोलने के लिए स्वर का सहारा लेना होता है। व्यंजन को बोलने के लिए स्वर का सहारा लेना होता है, उनको हम व्यंजन कहला, वे व्यंजन कहलाते हैं।